देश मेरा जल रहा है आग लगी है सीने में हुक्मरा सव्यफ्त हैं खून गईब का पीने में तो राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाई हूं घायल भारत चीख रहा है चीख सुनाने आई हूं परमादर निये सभापती महोदै मंचाशीन निर्नायक मंडल समीती एवो मवस्थित मेरे प्यारे साथियों मैं आरक्षी खुश्बू चोहान केंद्रे रिजर पुलिस बल आज सदन की राय से असहमत होते हुए वक्तावी पक्ष में अपने विचार प्रस्तुत करूँगी महोदै दर्द हद से तब गुजरनी लगता है जब मेरी आखों के सामने ताज, पुलवामा, 36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य स सामने आते हैं, उस पर मेरे प्रतिपक्षी महोदै का कहना ये कि मानवा धिकारों के अनुपानला करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है, महोदै आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत, आज कल फहराने से जादा मैं कफन में दफनाने के क्यूं काम आ रहा हूँ, महोदै तो उस दिन फट गया जब बुड़ी मा अपने बेटे के चितरों को देख कर बोली कि साहब आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते, मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ, महोदै आज इन मानव अधिकारों के कारण, इन आतंक्यों के बंगलों की आखाओं की नाकफनी हसती है, और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है, जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेदना, चिक चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया, मांका सिंदूर नन्हे नोनी हालों की लंगोटियां चली गई, छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई, और आप के लिए तो एक आदमी मराहसाहब, मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई, बहुद है, किसी भी युद्व को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि इतिहास गवा है, कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं, परन्तु आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंदे हुए हैं, कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं क्योंकि महोदै भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का डर सता रहा होता है, वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने वाली गोली को ये तैकर ना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी, लेकिन हमारी राइफल से निकलने वा तली ये मीडिया हमें छोड़ेगी, और महोदै मानवादिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना, कोई वीरता नहीं, एक आत्म हत्या है, क्योंकि महोदै फूल को श्रिंगार दो, ये मुम्किन नहीं, और एक वीर को जनकार दो, ये मुम करता है, क्योंकि वो जानता है, कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली, अगर टारगेट को हिट नहीं भी करेगी, तो भी 400 मिटर तक जाएगी, और यदि इस बीच, वो किसी निर्दोश को लग गई, तो महोदै हमें अपनी नौकरी से हाथ तक दोना पड़ सकता है, और चिरागों को हवाओं में उचाला जा रहा है, हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है, अरे हमी तो बुनियाद हैं अंतरिक सुरक्षा की, और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है, महोदै, जब पुलवामा में 44 जवान सहीद हुए, 36 गड़ में 76 जवान सहीद हुए तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्स में आकर खड़ा नहीं हुआ, परन्तु जब JNU विस्पित ध्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे, अफजल हम सर्मिंदा हैं, जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं, तो स जिस घर में घुसकर मारेंगे, जिस घर से अब जल निकलेगा, वो कोख नहीं पलने देंगे, जिस कोख से अब जल निकलेगा, उठो देश के वीर जवानों, तुम सिंग बन कर दहार दो, और एक तिरंगा जंडा उसका नहीया के सीने में गार दो, महोद है, अंत में अपन महानवादिकारों के अनपाहला करते हुए, आतंगबाद और उग्रवास से कभी नहीं निप्टा जा सकता, महानवादिकार के नाम की दुहाईयां देने वालों, सीमा पर लडा नहीं जाता, चर्कों से शोलों के आगे, रामायर पढ़ी नहीं जाती, सीमा पर गोलों के है, क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है, जै हिंच, जै भारत!